नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका REWA mushroom farm and kitchen channel में। मैं हूं आपका दोस्त निशांत सिंह। आज बहुत ही खास वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि आज मैं आप लोगों के लिए वो रेसिपी लेके आया हूं जिसकी डिमांड बहुत दिनों से लोग कर रहे थे। और सवाल ये था दोस्तों कि कोई भी ये रेसिपी आपको किसी भी चैनल पे नहीं मिलेगी जो इस चैनल पे मिलेगी, क्योंकि हम इस चैनल पे जो वो, वो आपको देते हैं जो आपको कहीं भी किसी भी चैनल पे आपको नहीं मिलता है। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ बाज़ार में बिकने वाला जो mushroom powder है, बाज़ार में जो तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये में बिकता है सौ ग्राम, आज हम उसकी रेसिपी मैं आप लोगों के लिए बताऊंगा कि वो पाउडर कैसे बनता है, उसे हम बड़ी आसानी से अपने घर में बना सकते हैं और बेच सकते हैं और उससे अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। तो बाय रेट, मैंने रेट जो भी मैंने इसमें डाले हैं वो मैंने इंडिया मार्ट से लिए थे। हो सकता है थोड़ा सा आपकी सिटी में कम ज़्यादा हो रेट, तो वो रेट का वे, वे, जो भी कैलकुलेशन होगा वो आप अपनी सिटी के हिसाब से लगाइएगा। बाकी इसकी जो भी कॉस्ट आएगी लास्ट में मैं आपको वो भी बताऊंगा कि इसकी कितनी कॉस्ट आई सौ ग्राम जो हमने mushroom powder बनाया है जो बाज़ार में बिकता है। तो उसके लिए हमें सबसे पहले कुछ चीज़ें चाहिए रहेंगी, तो प्रिया इस पर फोकस करना। देखिए जैसे ये हमने लिया है शुगर, ये आठ परसेंट लिया है, ध्यान से देखिएगा, आठ परसेंट हमने शुगर ली है, मतलब शक्कर ली है, ये हमें तीस पैसे की पड़ी, ठीक है। ये है हमारा टाटरी, नींबू सत भी बोलते हैं इसको, ये हमने लिया है फाइव परसेंट, मतलब कि पाँच ग्राम, तो ये हमें पड़ी पचास पैसे की। तीसरा हमारा है जीरा, जीरा पाउडर है दस परसेंट। ध्यान से सुनते जाइएगा कितने परसेंट मैं बता रहा हूँ, उतने ही परसेंट मिलाना है आपको। बिल्कुल बाजार का जो mushroom powder है बिल्कुल वैसा ही बनेगा। तो दस परसेंट हमने जीरा लिया है, मतलब कि दस ग्राम, तो ये हमें पड़ा है एक रुपये सत्तर पैसे का, ठीक है। इसके बाद हम आता, हमारा आता है सेंधा नमक। सेंधा नमक हमने यहाँ पे लिया है छः परसेंट, मतलब कि छः ग्राम, ये हमें पड़ा है पच्चीस पैसे का। ये हमने लिया है ब्लैक सॉल्ट, काला नमक, ये भी हमने छः परसेंट लिया है और ये हमें पड़ा है मात्र दस पैसे का। अब ये आता हमारा तीन दो पाँच, ये छठवा आ गया हमारा। ये अजवाइन है, अजवाइन हमने ली है दस परसेंट, मतलब कि दस ग्राम, तो ये हमारा पड़ा हमें ढाई रुपये का, ठीक है। अभी इसको साइड में रखते हैं। ये हमने लिया है आंवला, आंवला लिया है हमने दस परसेंट, मतलब कि दस ग्राम, ये हमें पड़ा है दो रुपये का, आंवला पाउडर है ये।
ये हमने लिया है सफ़ेद मूसली। सफ़ेद मूसली हमने 10 परसेंट ली है, मतलब कि 10 ग्राम ली है। ये हमें पड़ी है बारह रुपये की। जैसे कि मार्केट में जो भी रेट था, मुझे इंडिया मार्ट से इसका बारह सौ रुपये प्राइस पर केजी में आया है, रेट वेरी कर सकता है। उसके बाद हमारा ये है अश्वगंधा। अश्वगंधा हमने लिया है दस परसेंट, मतलब कि दस ग्राम। ये हमें पड़ा है मात्र दस रुपये का। अब हमारा मेन मेन आता है मशरूम। तो ये mushroom powder हमने लिया है, ये हमें लेना है पच्चीस परसेंट, मतलब कि पच्चीस ग्राम। अभी हम सिर्फ सौ ग्राम के लिए ये बना रहे हैं, तो आप इसके हिसाब से कैलकुलेशन करके आप किलो में जितना भी बनाना चाहें बना सकते हैं। मैं परसेंटेज में आपको बता दे रहा हूँ कि कितना मिक्स करना है। तो ये हमने लिया है पच्चीस परसेंट, तो ये हमें पड़ेगा पंद्रह रुपये, छः सौ सात सौ रुपये किलो mushroom powder आराम से मार्केट में बिकता है। अब हमें इसको बनाना कैसे है वो देखिए। ये हमने एक जार ले लिया, एक एक करके सारी चीज़ें आप इसमें ऐड कर दीजिए। तो शक्कर गई, टाटरी गई, उसके बाद ये जीरा गया, जीरा पाउडर, इसके बाद ये गया सेंधा नमक, उसके बाद गया ये ब्लैक सॉल्ट, ये गई अजवाइन, अजवाइन के बाद आता है हमारा ये आंवले का पाउडर, ये गया। ये है हमारा मूसली, सफ़ेद मूसली गई। अब इसी में हम mushroom powder भी ऐड करेंगे। तो ये हमने 25 ग्राम mushroom powder ऐड कर दिया और लास्ट में हम ये डाल देंगे हमारा अश्वगंधा। That's it. इससे ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं करना है। आप इसे अच्छे से मिक्सर में लीजिए। अगर आप बहुत छोटा स्टार्टअप चालू कर रहे हैं तो आप घर की मिक्सी में से पीस सकते हैं। इसे सब पाउडर फॉर्म में लीजिए और इसे ग्राइंड कर लीजिए और हमारा पाउडर रेडी हो जाएगा। तो बस एक मिनट में मैं इसे ग्राइंड करता हूँ फटाक से। देखिए, आप कमर्शियली जब करेंगे, थोड़ा बड़े में प्रोडक्शन करेंगे, तो आप जो मिक्सी आती है सात आठ हज़ार की पीसने वाली, वो मिक्सी से आप इसको आराम से सब चीज़ें मिक्स करके पीस सकते हैं। बिल्कुल फाइन पाउडर बनेगा। अब आप इसे क्या कर सकते हैं, ये हमारा पाउडर रेडी हो गया है। बिल्कुल मार्केट में बिकने वाला जो mushroom powder है वो हमने रेडी करके आज आपको दिखा दिया है। तो फटाफट चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन की घंटी को दबा दीजिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि जो आपको इस चैनल पे मिलता है वो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा।
बस इस तरह से एक बॉक्स लीजिए और उसमें आराम से इसको ट्रांसफ़र कर लीजिए। तो इसकी टोटल कॉस्ट जो हमें आई है वो फोर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास आई है। अब आप सोचिए फोर्टी फाइव रुपीज़ में हमारा हंड्रेड ग्राम रेडी हो चुका है, बल्कि ये और कम में हो जाएगा जो मार्केट में रेट चल रहे हैं प्रोडक्ट में। मैंने मैक्सिमम लिया है जो भी आइटम मैंने मिक्स किया है, तो ये हमें चालीस या पैंतालीस रुपये के आसपास हमें सौ ग्राम पड़ेगा। और मार्केट में ये रिटेल में जो बिक रहा है वो थ्री हंड्रेड से थ्री फिफ्टी रुपीज़ का बिक रहा है mushroom powder, चाहे वो किसी भी ब्रांड का हो, बल्कि उससे और कॉस्टली ही है। तो यहाँ हमने देखिए कितने सस्ते में आपको बता दिया कैसे रेडी करना है पाउडर। तो अब आप बढ़िया सा mushroom powder अपना लॉन्च कर सकते हैं। सिर्फ एक फसाई का आपको लाइसेंस लगेगा, या तो हर्बल प्रोडक्ट का जो लाइसेंस रहता है वो लगेगा, और आपका mushroom powder आप चालू कर सकते हैं। तो देखिए मार्केट में बिकने वाला पाउडर की सीक्रेट रेसिपी जो कोई भी नहीं बताता, अपना बिजनेस कोई भी किसी को नहीं बताता है, लेकिन हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं। कोई भी नहीं बताता है कि कैसे बनता है, ये सब अपना गुप्त रखते हैं बिजनेस बढ़ाने के लिए, लेकिन हम चाहते हैं सब बढ़ें और सब आगे काम करें। तो ये आपका रेडी हो गया है mushroom powder, हंड्रेड ग्राम का रेडी हो गया है। अब आप इसे जिस रेट में चाहें बेच सकते हैं। मेरी बात मानें तो इसे रीज़नेबल रेट में सेल करिएगा। तो ये जो अब रेसिपी मैंने आपको बताई है, मैंने सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन में मैं नीचे लिख के दूंगा, तो जो जो भी हमने इसमें मिलाया है वो डिस्क्रिप्शन में मैं और लिख दूंगा। बाकी मैंने परसेंटेज में आपको बता दिया कि हंड्रेड ग्राम में कितना मिलाना है, तो उस हिसाब से आप कैलकुलेशन करके जितना भी चाहें आप बना सकते हैं। तो बने रहिए दोस्तों चैनल के साथ, क्योंकि आगे मैं आप लोगों के लिए एक और सरप्राइज़ लेके आने वाला हूँ, एक ही बहुत शानदार रेसिपी अचार के मसाले की। तो हम उसमें मसाला भी घर पे ही बनाएंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा, और अचार कैसे बनाना है मशरूम का वो भी बताऊंगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन की घंटी को ज़रूर दबा दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।